असलाव अलेकूम कैसे हैं आप लोग सब उमीद करती हूँ सब ठीक था खेर खेरनेस से होंगे आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत मज़ेदार सा डेजर्ट बना रही हूँ चॉकलेट डेजर्ट है और 10-15 मिनट लगेंगे इसको बनने में तो आजिए इससे बनाना शुरू करते हैं जहां पर सबसे पहले मैंने दो या तकरीबन धाई कप के करीग जो है दूद ले लिया था और उसे वाइल करके ठंडा कर लिया यानि के रूम टेंपरेटर पे कर लिया और अभी चूला बनन है इसके अंदर हम कुछ चीज़ें एड अब यहां पर हमें इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है आकस में जो यह लंब्स हैं यह खतम हो जाए अभी मैंने चूला अन नहीं किया है और बहुत मज़ी का मीखा बनता है और सबसे बड़ी बात है कि जल्दी बन जाता है बच्चों को तो ब अब अब बदस लगेगा पसंद आने बाला है आप उह बना के यह इस तरह से दीज़े चलिए मैं आप चूरा जो है ऑन तर रही हूं और यह उसी में इसे मुसलसल जो है चलाते रहना है इसे छोड़ना नहीं है चलिए चूरा मैंने ओन करते हैं और इसे अच्छे से मिक्स क अब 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 तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मिरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो पसंद आए तो थम्सप दीजे और कमिट करके ज़रू बतार कीजे कि आपको रेचिपीस कैसी लगती है इसके लावा फैमिली और फ्रेंड्स में भी शे इसके तक छादियो देखें तक बादियो तक तक चाल बाद लगे है और यह अच्छी तिकसी ओगाई अच्छा इस स्टेज पे अब मैं इसमें एड़् करूंगी वैनिला एसंस में इसमें वन टीजपून एड़् कर रही हूँ वैनिला एसंस चाल गया आप इसमें चॉकले यह करना है अधर ग्यार्द में चुला मुले करणें सॉस, पर कएश्डा तक जचा इसमें सब्सक्रत कर दो में इसमें मांच्छा इटन करूंगे हैं यह ादिजने, इसमें बीच्छशाओ मुल्का प्रादा के असे में कर लाद कर से इसमें लिगा है ताक जना है बहुत ज से भी कि फिर नोड़ा हो जाएगा बचलाब अब चलिए अब चलते हैं एनी नेक्टी स्टप की तरफ sera जहां पिर मेरी बिस्केट यह थाथ हुआ है और तकरियम्हार इस फिर airplanes हो दोज की घर जाएगार को उच्छिट यह मिधा फुक्त पसंद आने माला है यह बच्छों को बढ़े शुक्त पाइगे तो इसको जरूर बनाइए का प्राय जरूर कीजिएग इसको एक दफाँ अक्सर ऐसा होता है कि महमान आजातने कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि यार क्या बनाएं अचानक से बिल्कुल तो आपने फटा फट जहें यह वाला मीठा बना देना है और जो बच्चे आएंगे महमान उनके तो बज़ा आ जाएंगे यह देख पीस से तोड़ के चैनल यह ज लगा लूँगी एक बिस्किर्स की तरह से और जहां पर नमे अपने चॉक्लेट सॉस की लियर लगानी है अब इसमें इसी तरह से अगें रिपीट करेंगे मैं इसकी तीन लियर लगाऊंगी यह हमारी सेकेंड लियर और इसके उपर अप जाएगा चॉक्लेट सॉस अगर आपका जादा हो रहा हो तो आप उसमें थोड़ा सा दूद्ध कर लिजेगा तो देखेंगे थोड़ा सा मैंने डाला में इसको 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 स्प्रेट करूँगी इस सरह से यह हमारी सेकेंड लियर भी कंप्लीट हो गई है इसी तरह से हमें लगानी है और अब आएगी थर्ड लियर की बारी अब यह हमारी फाइनल लियर है थर्ड लियर है बस जली जली से भी कंप्लीट करते हैं और यह जली हमारी फाइनल थर्ड लियर यह देखे सॉस हमारे कितना गाड़ा हो रहे है बतलब जितनी देर इसको होगी उतना ही गाड़ा होता चला जाएगा इसके आपने जल्दी जल्दी काम करना है बस अब मैं इसे स्पेटुला से पहला लोगी यह देखे तीन लियर्ज हो गई है कम्टीट और हमारे डेजर्ट बिनकुल रेड़ी है इसके ऊपर मैं थोड़े से बिस्किट का मैंने चूरा किया था वह इसके उपर स्प्रिंकिल कर देंगे आप चाहें तो इसमें चॉक्लेट चिक भी आइड़ कर सकते हैं मतलब उबर से इसको डेकोरेट कर सकते हैं उससे अब मैं इसको फ्रिज में रख दूंगी तक्रीबर तीन से चार घंटे तक उसके बार अच्छा सा थंड़ा हो जाएगा फिर इसे सर्फ करेंगे और यहां पर हमारे डेजर्ट को रखे वे तक्रीबर चार से पाच घंटे हो गए है बहुत अच्छा सा थंड़ा हो चुका है और यह वैसे तो रेडी हो चुका है आप इसे सर्फ कर सकते हैं लेकिन मैं इसके उपर थोड़ी सी ग्रेट कीवी चॉक्रेट एड़ कर रही हू यह मेरे बेटे की फरवाई सी तो चलें वैसे टोटली ओप्शनल है थोड़ी एक ग्रेट कीवी चॉक्रेट में स्वेट कर रही हूं बस जहां पर मैंने इसको पर चॉक्रेट डाल दी है और बस अब इसे हम सर्फ करते हैं बहुत मज़ेगा यह मीठा बना है त्युक्कि मै कैसी लगी इसे हम इस तरह से निकालेंगे प्रेट में और यहां पर हमारा मज़ेदार सा चॉक्रेट डेजर्ट बिल्कुल डेटी है आप इस recipe को ज़रूर प्राइड कीजेगा चलिए चलती हूं दौं में याद रखेगा फिर आउंगी एक नई recipe के साथ पुदा हाफिस